हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का GEOGRAPHY WALA JAIPUR YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस सेशन में हम चैप्टर नंबर फिफ्थ को कंटिन्यू करेंगे और इसमें हमने भू संसाधन और कृषि व्यवस्था है भारतीय, उसके बारे में डिस्कस किया था। तो शुरुआत में हमने जो भू संसाधन है उसकी कैटेगरी को हमने डिस्कस किया था और इसमें वेरियस टाइप की जो कैटेगरी थी उसको देखा था। उसके बाद में हमने जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है उसके प्रोसेस को देखा था कि कौन-कौन से कारक है जो कृषि उत्पादन को और इनके जो एग्रीकल्चरल लैंड है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से एक दूसरे के संबंध है। तो आज हम भारत में फसलों, फसल ऋतुओं के बारे में देखेंगे और उसके बाद में जो मुख्य फसलें हैं भारत की कृषि प्रकार के बारे में देखेंगे और खाद्यान्न फसलों के बारे में देखेंगे। ठीक है, तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम भारत में फसल ऋतुएँ देखते हैं, यानी जो बारह महीने होते हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भारत में कौन सी सीजन होती है और उन सीजन में किस किस प्रकार की फसलें होती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें देखते हैं। हमारे देश के उत्तरी व आंतरिक भागों में तीन प्रमुख फसल ऋतु खरीफ, रबी और ज़ायद के नाम से जानी जाती है। खरीफ की फसलें अधिकतर दक्षिणी पश्चिमी मानसून के साथ में बोई जाती है, जिसे उष्णकटिबंधीय फसलें सम्मिलित है, जैसे चावल, कपास, जूट, ज्वार, बाजरा व अरहर आदि। यानी यहाँ पे देखते हैं खरीफ की फसल, ये इंडेक्स दे रखी है। तो इसमें खरीफ है जो जून से सितंबर के बीच में होती है, जो मानसून सीजन होता है उसमें खरीफ की फसल होती है, जैसे चावल है, कपास है, बाजरा है, मक्का, ज्वार, अरहर और तुर। यह है उत्तरी भारत की। अब दक्षिणी भारत में क्या है, चावल, मक्का, रागी, ज्वार और मूंगफली। अब ये उत्तरी और दक्षिणी भारत में क्यों है, क्योंकि खरीफ सीजन तो एक है इंडिया में, लेकिन दो अलग अलग प्रकार की फसलें कैसे है, ठीक है, दक्षिणी और उत्तर में कंपेयर क्यों करते हैं, क्योंकि उत्तरी भारत में तीन स्पष्ट रूप से हमें ये सीजन देखने को मिलते हैं, लेकिन दक्षिणी भारत में जो, क्योंकि जो क्लाइमेटिक कंडीशन होती है वो इक्वल होती है। जब हमने भारत का भौतिक पर्यावरण पढ़ा था उसमें क्लाइमेट का टॉपिक पढ़ा था, उसमें पढ़ा था कि जो दक्षिणी भारत है वहाँ पे जो जलवायु में विभिन्नताएं हैं वो देखने को नहीं मिलती है, वहाँ पे एक ही सीजन रहती है जो हॉट एंड ह्यूमिड रहती है। ठीक है, लेकिन उत्तरी भारत में कर्क रेखा से उत्तर में जैसे जैसे उत्तर की तरफ बढ़ते हैं हमें शीत, ग्रीष्म और जो वर्षा ऋतु है ये तीन सीजन देखने को मिलती है। ठीक है, तो इस वजह से उत्तर और दक्षिणी भारत में अलग अलग टाइप की फसलें होती है। ठीक है, ज़्यादा वेरिएशन नहीं है, लेकिन कुछ जो फिक्स होती है, जैसे चावल है तो चावल भारत में तीनों सीजन में होता है, मक्का है, ठीक है, तो मक्का होता है दो सीजन में, उसके बाद में मूंगफली है, ठीक है, तो ये भी दो सीजन में होता है। ठीक है, तो ये दक्षिणी भारत की जो फसलें हैं उसको छोड़ दें, क्वेश्चन आपके उत्तरी भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बनेंगे। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट है रबी की ऋतु अक्टूबर से नवंबर, नवंबर में शरद ऋतु से प्रारंभ होकर मार्च अप्रैल में समाप्त हो जाती है। इस समय कम तापमान, शीतोष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय फसलें जैसे गेहूं, चना, सरसों आदि की बुआई सहायक है। ठीक है, जैसे रबी की फसल है तो अक्टूबर से मार्च के बीच में चलती है आपके गेहूं, चना, तोरियां, सरसों और जौ, ये उत्तरी भारत में होते हैं। वहीं पे चावल, मक्का, रागी और मूंगफली, ठीक है, तो ये आपके दक्षिणी भारत में होती है।
ठीक है, तो ये इसी प्रकार से अक्टूबर और मार्च के बीच में, यानी जो शीत ऋतु में जो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस होती है वो रबी में आती है। और उसी प्रकार से ज़ायद है, एक अल्पकालिक ग्रीष्मकालीन फसल ऋतु है जो रबी की कटाई के बाद प्रारंभ होती है। इस ऋतु में तरबूज, खीरा, ककड़ी, सब्जियां व चारे की फसलें फसलों की कृषि सिंचित भूमि पर की जाती है। यद्यपि इस प्रकार की पृथक फसल ऋतुएं देश के दक्षिणी भागों में नहीं पाई जाती है। यहाँ का अधिकतम तापमान वर्ष पर एक किसी भी उष्णकटिबंधीय फसल की बुआई में सहायक है। इसके लिए पर्याप्त आर्द्रता उपलब्ध होनी चाहिए। इसलिए देश के इस भाग में जहाँ की पर्याप्त जहाँ भी पर्याप्त मात्रा में सिंचाई सुविधाएं उपलब्ध है, एक कृषि वर्ष में एक ही फसल तीन बार में उगाई जा सकती है। जैसे चावल है, ठीक है, चावल है तो दक्षिणी भारत में तीनों सीजन में उगते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये ज़ायद है जो अप्रैल से जून तक चलती है। यहाँ पे वनस्पति, सब्जियाँ, फल, चारा इत्यादि की फसलें की जाती है, ठीक है। तो ये आपकी रबी, खरीफ और ज़ायद है, याद रखना। उसके बाद में नेक्स्ट है कृषि के प्रकार। अब आर्द्रता के प्रमुख उपलब्ध स्रोतों के आधार पर कृषि को सिंचित कृषि और वर्षा निर्भर यानी बारानी कृषि में वर्गीकृत किया जाता है। सिंचित कृषि में भी सिंचाई के उद्देश्यों के आधार पर अंतर पाया जाता है, जैसे रक्षित सिंचाई कृषि तथा उत्पादक सिंचाई कृषि। रक्षित सिंचाई कृषि का मुख्य उद्देश्य आर्द्रता की कमी के कमी के कारण फसलों को नष्ट होने से बचाना है, जिसका अभिप्राय यह है कि वर्ष के अतिरिक्त जल की कमी को सिंचाई द्वारा पूरा किया जा सके। अब एक एक होता है जो प्रॉपर इरिगेशन होती है, फॉर एग्जांपल चावल की खेती है जिसको सिंचाई की पूरे वर्ष जरूरत होती है। दूसरी तरफ गेहूं है, इस टाइप की फसल है या कपास है, तो उसमें क्या होता है, सिंचाई वर्षा के आधार पर हम उस फसल को बोते हैं और एंड टाइम में उसको यदि थोड़ी बहुत जल की ज़रूरत हो तो उसकी डिमांड को पूरा किया जा सके, इसलिए उसको रक्षित सिंचाई प्रणाली बोलते हैं। और दूसरा है वर्षा निर्भर बारहनी, ठीक है, बारानी। तो हम जो टर्म बोलते हैं ना, जैसे मारवाड़ी लैंग्वेज में या राजस्थानी लैंग्वेज में कि जो मौसमी ऋतु में हम वर्षा ऋतु में जो फसल करते हैं, ठीक है, तो चौमासो टाइप या ऐसे वर्ड यूज करते हैं, तो वो वर्षा निर्भर कृषि के रूप में जानी जाती है। इस प्रकार की सिंचाई का उद्देश्य अधिकतम क्षेत्रों में पर्याप्त आर्द्रता उपलब्ध कराना, उत्पादक सिंचाई का उद्देश्य फसलों को पर्याप्त मात्रा में पानी उपलब्ध करवाकर अधिकतम उत्पादक उत्पादकता प्राप्त करनी है, ठीक है। तो ये हमारे सिंचाई कृषि की बात हो रही है, ठीक है, जो जिसमें उत्तरी भारत में जैसे गन्ना हो गया, गेहूं हो गए, ठीक है, चावल हो गए। उत्पादक सिंचाई में जल निवेश की मात्रा रक्षित सिंचाई की अपेक्षा अधिक होती है, यानी जो रक्षित क्षेत्र में तो क्या है कि सीजन के एंड में, जैसे अभी चार महीने की सीजन है तो लास्ट के एक महीने में जल की उपलब्धता रहेगी, जरूरत रहेगी, लेकिन जो सिंचाई कृषि है उसमें चारों महीने समान जल की जरूरत रहती है। वर्षा निर्भर कृषि भी कृषि ऋतु में उपलब्ध आर्द्रता की मात्रा के पर दो वर्गों में बांटी जा सकती है, एक है शुष्क भूमि कृषि तथा दूसरी है आर्द्र भूमि कृषि। जैसे हमारे पश्चिमी राजस्थान है, अरावली के पश्चिम वाला पोर्शन है, वहाँ पे शुष्क भूमि कृषि होती है, ठीक है, और अरावली के पूर्वी रीजन है वहाँ पे आर्द्र भूमि कृषि की जाती है। भारत में शुष्क भूमि कृषि खेती मुख्यतः उन क्षेत्रों तक सीमित है जहाँ पर वार्षिक वर्षा पिचहत्तर सेंटीमीटर से कम है। अब ये जो लाइन है ना, ये जो गोल्डन ड्रॉप होती है ना गेहूँ के लिए, ठीक है, मावट को बोलते हैं, तो उसी प्रकार से एग्जाम के लिए ये गोल्डन लाइन है, ठीक है। भारत में कृषि, भारत में शुष्क भूमि खेती मुख्यतः उन प्रदेशों तक सीमित है जहाँ पर वर्षा पिचहत्तर सेंटीमीटर से कम होती है। तो आप आपको एग्जाम में पूछ लेंगे कि सिंचित भूमि कृषि की जो वर्षा सेंटीमीटर है वो कितने डिसाइड किया है, पैंसठ, पिचहत्तर, पिचासी, पंचानवे, ठीक है। फैक्चुअल क्वेश्चन डायरेक्ट पूछते हैं आजकल, ठीक है। इन क्षेत्रों में शुष्कता को सहन सहने में सक्षम फसलें जैसे रागी, बाजरा, मूंग, जवा, चना, गवार, जो चारा फसलें आदि उगाई जाती है। जैसे मारवाड़ी बोलते हैं ना चीपटो, ठीक है, तो उस टाइप की जो गवार है, ज्वार है, रागी है, बाजरा, मूंग, इस पर इस प्रकार की फसलें होती है आदि उगाई जाती है। इन क्षेत्रों में आर्द्रता संरक्षण, जल, वर्षा जल के प्रयोग के अनेक विधियां अपनाई जाती है। आर्द्र कृषि क्षेत्रों में वर्षा ऋतु के अंतर्गत वर्षा जल पौधों की जरूरतों से अधिक होता है। ये प्रदेश बाढ़ व मृदा अपरदन का सामना करते हैं। इन क्षेत्रों में वह फसलें उगाई जाती है जिन्हें पानी की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, जैसे चावल, जूट, कपास, गन्ना सॉरी आदि तथा ताजे जल की ताजे पानी की जल कृषि भी की जाती है, ठीक है। तो जैसे चावल है, जूट है, इनको एनी टाइम, जैसे चावल का तो ये है कि एनी टाइम खेत जल से भरे हुए रहने चाहिए। जूट में ये है कि जिस टाइम बोते हैं उस समय खेत भरे रहने चाहिए, बाद में धीरे धीरे जल की कमी, जो जलोढ़ मृदा है वो उसमें प्रॉपर ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। गन्ना उसी प्रकार कंटिन्यूअस जल की जरूरत होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमने चार टाइप पढ़े हैं, ठीक है। एक तो सिंचित कृषि और दूसरी गैर सिंचित कृषि, शुष्क कृषि। सिंचित कृषि में भी दो पढ़ी थी हमने, एक तो रक्षित पढ़ी थी और दूसरी मुख्य पढ़ी थी। उसी प्रकार से शुष्क कृषि में भी शुष्क भूमि कृषि और दूसरा पढ़ा था आर्द्र भूमि कृषि, ठीक है। तो ये चार टाइप के हमने एग्रीकल्चरल सिस्टम पढ़े हैं, ठीक है। अब इसके बाद में हम खाद्यान्न फसल के बारे में देखते हैं, ठीक है। तो भारतीय कृषि अर्थव्यवस्था में खाद्यान्नों की महत्ता को इस तथ्य से मापा जा सकता है कि देश में समस्त बोए गए क्षेत्र दो तिहाई भाग पर खाद्यान्न फसलें उगाई जाती है, यानी टू थर्ड जो एग्रीकल्चरल देश का समस्त बोया गया क्षेत्र है उस पर खाद्यान्न फसलें होती है। ये इंपॉर्टेंट है। देश के सभी भागों में खाद्यान्न फसलें प्रमुख है, भले ही वहाँ जीविका निर्वाह अर्थव्यवस्था या व्यापारिक कृषि अर्थव्यवस्था हो, ठीक है। या तो वहाँ पे जीविका निर्वाह हो, जीविका निर्वाह का मतलब है उतना ही प्रोडक्शन किया जितने हमें खेत में जरूरत थी। और अर्थव्यवस्था या व्यापारिक कृषि का मतलब है कि हमने कपास की खेती कर ली और कपास प्रोडक्शन करके मार्केट में बेच दिया। तो इस प्रकार से अनाज की संरचना के आधार पर खाद्यान्नों को अनाज तथा दालों में वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। तो वापस खाद्यान्न फसलों को भी दो में बांटा, दो कैटेगरी में, एक तो अनाज में, अनाज का मतलब है जैसे हम अभी आगे पढ़ेंगे चावल है, गेहूं है, ज्वार है, बाजरा है, इस टाइप की, और दूसरी है दालें, ठीक है, जैसे अरहर है, मूंग है, मोठ है, इस टाइप की। तो आज हम पहले अनाज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है।
तो भारत के कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग चौपन प्रतिशत भाग पर अनाज बोए जाते हैं। भारत विश्व में लगभग ग्यारह प्रतिशत अनाज उत्पादित करके अमेरिका और चीन के बाद में तीसरे स्थान पर आता है, ठीक है। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है। एक तो चौपन प्रतिशत भाग पर खेती होती है, ठीक है, चौपन प्रतिशत भाग पर अनाज बोए जाते हैं। भारत विश्व का ग्यारह प्रतिशत प्रोडक्शन करता है और अमेरिका और चीन के बाद में तीसरे स्थान पर आता है, ठीक है। तो ये दो बातें इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा कि भारत विविध प्रकार के अनाज उत्पादों, अनाजों का उत्पादन करता है, जिन्हें उत्तम अनाजों जैसे चावल और गेहूँ तथा मोटे अनाजों ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी आदि में वर्गीकृत किया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें हम बेसिकली मुख्य मेन जो फसलें हैं उनके बारे में देखते हैं डिटेल से। इसमें पहला है, आपको अनाज के बारे में ये लाइन याद रखनी है, fifty four percent area, eleven percent world का और वर्ल्ड में तीसरे स्थान पर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है चावल। भारत की अधिकतर जनसंख्या का प्रमुख भोजन चावल है। यद्यपि यह एक उष्ण आर्द्र कटिबंध फसल है। इसकी तीन हजार से अधिक किस्में हैं जो विभिन्न कृषि जलवायु प्रदेशों में बोई जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक लाइन इंपॉर्टेंट है, चावल किस टाइप की फसल है? उष्ण आर्द्र कटिबंध, कटिबंध फसल है, ठीक है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट है, उगी उगाई जाती है। इसकी कृषि समुद्र तल से 2000 मीटर तक की ऊंचाई तक एवं पूर्वी भारत के आर्द्र राज्यों से लेकर उत्तर पश्चिमी भारत में शुष्क परंतु सिंचित क्षेत्रों पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान में सफलतापूर्वक की जाती है। अब आप सभी को पता है राजस्थान का उत्तरी पोर्शन है और पंजाब और दक्षिण हरियाणा का दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग है। यहाँ पर मरुस्थलीय क्लाइमेटिक कंडीशन है, ठीक है, यानी जल की उपलब्धता बिल्कुल ही जीरो है। तो यहाँ पे क्या है कि इंदिरा गांधी नहर है और जो नदियाँ हैं उनसे अलग अलग नहरें निकाली गई है, इस वजह से यहाँ पे सिंचाई की जाती है। तो यहाँ पे चावल का प्रोडक्शन किया जाता है। उसी प्रकार से जो उत्तरी पूर्वी पहाड़ी क्षेत्र है, उसी प्रकार से जो हिमालय जो सिविल शिवालिक क्षेत्र है वहाँ पे चावल का प्रोडक्शन किया जाता है, बाकी हिमालय क्षेत्र में नहीं होता है। उसी प्रकार से जो पश्चिमी और पूर्वी घाट वाले रीजन है वहाँ पे होता है। दक्षिणी राज्यों में, दक्षिणी राज्यों तथा पश्चिमी बंगाल में जलवायु अनुकूलता के कारण एक कृषि वर्ष में चावल की दो या तीन फसलें बोई जाती है। हमने रबी, खरीफ और जायद तीनों फसलें पढ़ी थी, खरीफ, रबी और जायद, वहाँ पे तीनों में दक्षिणी भारत में हमने चावल पढ़ा था, ठीक है। यहाँ पे चावल, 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 ठीक है। तो यहाँ पे इसकी क्लाइमेटिक कंडीशन के हिसाब से पश्चिमी बंगाल में किसान चावल की तीन किस्में लेते हैं, जिसे ओस, अमन, बोरो कहा जाता है। परंतु हिमालय तथा देश के उत्तरी पश्चिमी भागों में यह दक्षिणी पश्चिमी मानसून ऋतु खरीफ फसल के रूप में उगाई जाती है। तो यहाँ पे ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ओस, अमन और बोरो, ठीक है। तो ये लाइन आपको इंपॉर्टेंट याद रखनी है, ठीक है। तो चावल के बारे में दो तीन बातें याद रखनी है। एक तो ये उष्ण आर्द्र कटिबंधीय फसल है, उसके बाद में इसकी तीन किस्में हैं जिसको पश्चिमी बंगाल में ओस, अमन, बोरो के नाम से जानते हैं, और दूसरा कि दक्षिणी भारत में इसमें तीन ऋतुओं में इसकी फसल होती है, ठीक है। और उत्तर भारत में उत्तर पश्चिमी मानसून ऋतु में खरीफ के टाइम में इसमें चावल उगाए जाते हैं उत्तरी भारत में, ठीक है। भारत विश्व का बाईस पॉइंट सात प्रति जीरो पॉइंट सात सॉरी बाईस पॉइंट जीरो सात प्रतिशत चावल का उत्पादन करता है। चीन के बाद में भारत विश्व का दूसरे स्थान का प्रोड्यूसिंग कंट्री है। एक तो बाईस पॉइंट सात परसेंट करता है, दूसरा चीन के बाद में दूसरा स्थान है भारत का। ये 2018 के पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो रही है।
देश के कुल बोए गए क्षेत्र का एक चौथाई भाग पर चावल बोया जाता है। यानी हमने पहले तो पढ़ा था कि टू थर्ड पोर्शन है इंडिया का टोटल बोया गया क्षेत्र, वहाँ पे खाद्यान्न फ़सलें होती है। और खाद्यान्न फ़सल का भी देश के कुल बोए गए क्षेत्र का one fourth sorry one fourth पर चावल बोया जाता है, ठीक है? यानी टू थर्ड पर टोटल खाद्यान्न फ़सल होती है, उसमें से जो टोटल बोया गया क्षेत्र है इंडिया का, उसमें से वन फोर्थ पर, यानी सौ परसेंट है तो उसका पच्चीस परसेंट पर सिर्फ़ चावल की खेती होती है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं चावल का एरिया कितना बड़ा होगा। देश के प्रमुख चावल उत्पादक राज्य पश्चिमी बंगाल, उत्तर प्रदेश और पंजाब है। चावल की प्रति हेक्टेयर पैदावार पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पश्चिमी बंगाल तथा केरल राज्य में सबसे अधिक है। तो इसमें ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, जो प्रति हेक्टेयर उत्पादक सबसे ज़्यादा कौन सा है राज्य? पंजाब है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है, इसमें से पहले चार राज्यों में लगभग संपूर्ण चावल क्षेत्र सिंचित है, यानी पंजाब पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा और आंध्र प्रदेश। पंजाब व हरियाणा पारंपरिक रूप से चावल उत्पादक राज्य नहीं है, लेकिन हरित क्रांति के अंतर्गत हरियाणा पंजाब के सिंचित क्षेत्र में चावल की कृषि उन्नीस सौ से प्रारंभ हुई है। उत्तम किस्म के बीजों, अपेक्षाकृत अधिक खाद व कीटनाशकों का प्रयोग एवं शुष्क जलवायु के कारण फ़सलों में रोग प्रतिरोधकता आदि के कारण इस प्रदेश में चावल की अधिक पैदावार के लिए उत्तरदायी है। इसकी प्रति हेक्टेयर पैदावार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा में वर्षा पर निर्भर कर वर्ष सॉरी वर्षा पर निर्भर क्षेत्रों में बहुत कम करती है, ठीक है, बहुत कम होती है। जो चावल की प्रति इकाई उत्पादन क्षेत्र कहाँ पे ज़्यादा होगा? जहाँ पे सिंचाई के प्रॉपर साधन होंगे, जैसे पंजाब है, हरियाणा है। लेकिन दूसरी तरफ़ मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा है, यहाँ पे केवल वर्षा सीज़न में ही चावल होते हैं। तो यहाँ पे यदि बरसात अच्छी हुई तो चावल का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, बरसात कम हुई तो चावल का प्रोडक्शन लगभग कम होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। ज़ीरो तो नहीं होगा, फिर भी बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट होगा, तो ये वेरी कर सकता है, ठीक है। तो ये है आपका चावल से संबंधित, ठीक है। तो ये बातें भी ये इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है कि पंजाब और हरियाणा में चावल पारंपरिक रूप से नहीं होते हैं, लेकिन हरित क्रांति के बाद आए। क्यों आए? क्योंकि यहाँ पे बी उत्तम किस्म के बीज थे, अपेक्षाकृत अधिक खाद एवं कीटनाशक का प्रयोग था। उसके बाद में शुष्क जलवायु ऋतु होने की वजह से, ठीक है, फ़सलों में रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम होती है, ठीक है। तो इस वजह से ये मेन कारण है। उसके बाद में भारत में ये चावल उत्पादक क्षेत्र है, ठीक है। प्रमुख क्षेत्र कौन से हैं? पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, ठीक है, और ये छोटा नागपुर वाला बेल्ट है, ठीक है, जिसमें मिडिल पोर्शन को छोड़ दें, असम में जो ब्रह्मपुत्र घाटी है, और उसके बाद में जो पूर्वी तटवर्ती रेखा है, और केरला का कोस्टल एरिया और गोवा। उसी प्रकार से गौण क्षेत्र कौन कौन से हैं? जो पश्चिमी घाट है और पूर्वी घाट का आंतरिक क्षेत्र है। उसी प्रकार से पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, ठीक है, और जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है, नहीं सॉरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्वी मध्य मध्य प्रदेश, ठीक है। तो ये क्षेत्र है जो कौन से गौण क्षेत्र है। उसी प्रकार से नेक्स्ट है गेहूँ, ठीक है। अब गेहूँ के बारे में देखते हैं कि भारत में चावल के पश्चात दूसरा प्रमुख अनाज है। भारत विश्व का लगभग 12.8 प्रतिशत गेहूँ उत्पादन करता है। 2017 के अनुसार यह है मुख्यतः शीतोष्ण कटिबंधीय फ़सल है, अतः इसे शरद ऋतु अर्थात रबी में बोया जाता है। इस फ़सल का 85 परसेंट क्षेत्र भारत के उत्तरी भाग उत्तरी मध्य भाग पर केंद्रित है, अर्थात उत्तर गंगा का मैदान, मालवा पठार, हिमालय पर्वतीय श्रेणियों में सत्ताईस मीटर ऊंचाई तक का क्षेत्र रबी फ़सल होने के कारण यह सिंचाई की सुविधा वाले क्षेत्रों में ही उगाया जाता है, लेकिन हिमालय के उच्च भागों में तथा मध्य प्रदेश के मालवा के पठारी क्षेत्र में ये वर्षा पर निर्भर करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें कौन कौन सी, एक तो विश्व का बारह पॉइंट आठ परसेंट, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय फ़सल है, ठीक है, उसके बाद में ये शरद ऋतु में बोया जाता है, ठीक है। एटी फाइव परसेंट क्षेत्र कहाँ पे? उत्तरी पश्चिमी उत्तरी मध्य भारत में स्थित है, ठीक है, जो उत्तर गंगा का मैदान है, मालवा का पठार है, हिमालय का क्षेत्र है, ठीक है। उसके बाद में ये <clears throat> मध्य प्रदेश और मालवा में पठारी क्षेत्र में वर्षा पर निर्भर करते हैं, ठीक है, ये दो तीन चीजें हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है, देश के कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग चौदह प्रतिशत भाग पर गेहूँ की कृषि की जाती है। गेहूँ के प्रमुख उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान है। पंजाब व हरियाणा में गेहूँ की उत्पादकता चार हजार किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से अधिक है, जबकि उत्तर प्रदेश, राजस्थान व बिहार में प्रति हेक्टेयर पैदावार मध्यम स्तर की है। मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में गेहूँ की कृषि वर्षा आधारित है और उत्पादकता उत्पादकता भी कम है, ठीक है। तो पहली बात तो चौदह परसेंट एरिया है, हमने चावल का पढ़ा था वन फोर्थ, ठीक है, तो ये तो पच्चीस परसेंट है चावल तो, लेकिन गेहूँ कितना है? चौदह परसेंट के आसपास। और प्रोडक्टिविटी का ध्यान रखना कि ज़्यादा कहाँ पे है, मध्यम कहाँ पे है और निम्न कहाँ पे है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ये गेहूँ का उत्पादक क्षेत्र है। तो प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? प्रमुख क्षेत्र ये जम्मू कश्मीर का दक्षिणी, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तरी राजस्थान, हरियाणा और उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, ठीक है, और पश्चिमी उत्तर प्रदेश है। उसके बाद में गौण क्षेत्र कौन कौन से हैं? जो राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी है, गुजरात का उत्तरी पश्चिमी है, ठीक है, और उसके प्रकार से जो महाराष्ट्र का पोर्शन है ये, उस प्रकार से ये जो पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार का उत्तरी पोर्शन है, ठीक है। तो ये गेहूँ का मुख्य उत्पादक क्षेत्र है, ठीक है। तो ये जो मुख्य उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? उत्तरी भारत है, ठीक है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। और गेहूँ एक शीतोष्ण कटिबंधीय फसल है, ठीक है, ये दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा ज्वार के बारे में। देश के कुल बोए गए क्षेत्र में क्षेत्र के 16.5 प्रतिशत भाग पर मोटे अनाज की फसलें बोई जाती है। इसमें ज्वार प्रमुख है जो कुल बोए गए क्षेत्र के 5.3 प्रतिशत भाग पर बोई जाती है। अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है याद रखनी, 25 परसेंट एरिया पर तो चावल बोया जाता है और 16.5 परसेंट एरिया पर मोटे अनाज की फसलें बोई जाती है और चौदह पॉइंट एक परसेंट सॉरी चौदह परसेंट भाग पर गेहूँ बोए जाते हैं। लेकिन जो 16.5 परसेंट मोटा अनाज है ना, उसमें से ज्वार है जो 5.3 परसेंट एरिया पर बोई जाती है। तो ये कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं, एग्जाम में कैसे भी करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
यह दक्षिणी व मध्य भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्रों की प्रमुख खाद्यान्न फसल है, खाद्यान्न फसल है। महाराष्ट्र राज्य अकेला देश के आधे से अधिक ज्वार का उत्पादन करता है, ठीक है। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो मध्य प्रदेश है वो, सॉरी महाराष्ट्र राज्य का अकेला आधे से अधिक यानी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा प्रोडक्शन करता है महाराष्ट्र, ठीक है। उसी प्रकार से नेक्स्ट है, अन्य प्रमुख ज्वार उत्पादक राज्यों में कर्नाटका, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश तथा तेलंगाना है। दक्षिणी राज्यों में खरीफ तथा रबी दोनों ऋतुओं में बोया जाता है, परंतु उत्तरी भारत में ये खरीफ की फसल है, मुख्यतः चारा फसल के रूप में उगाई जाती है। विंध्यन के दक्षिण में ये वर्षा आधारित फसल है तथा यहाँ की उत्पादकता भी कम है, यानी विंध्यन रेंज के साउथ में इसकी प्रोडक्टिविटी कम है और ये वर्षा आधारित यानी फसल जो इसकी खेती है जो मानसून के टाइम में होती है बेसिकली, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बाजरा, ठीक है। बाजरा है भारत के पश्चिमी तथा उत्तरी पश्चिमी भागों में गर्म तथा शुष्क जलवायु में बाजरा बोया जाता है। यह फसल क्षेत्र के शुष्क यह फसल इस क्षेत्र में शुष्क दौर में सूखा सहन करने में सामर्थ्य है। सूखा सहन करने का मतलब है कि बारिश हुई है किसी भी क्षेत्र में तो बाजरा बो दिया, बाद में पंद्रह बीस दिन या महीने भर बारिश नहीं हुई तो ये फसल कहने मतलब सर्वाइव कर जाएगी। यह एकल तथा मिश्रित फसल के रूप में बोया जाता है। एकल या मिश्रित का मतलब क्या है कि या तो सिंगल बाजरे की खेती कर ली या बाजरे की खेती के साथ में मूंग है, तिल्ली है, ठीक है, तिल है या मोठ है, इस टाइप की खेती भी कर देते हैं साथ में कभी कभी, ठीक है। यह फसल देश के कुल बोए गए क्षेत्र का लगभग पाँच पॉइंट दो प्रतिशत भाग पर बोई जाती है। अब ये इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जो ज्वार है वो पाँच पॉइंट तीन परसेंट है और बाजरा है जो पाँच पॉइंट दो परसेंट है, ठीक है। ज्वार है वो पाँच पॉइंट तीन है और बाजरा है पाँच पॉइंट दो, ठीक है। बाजरा उत्पादक प्रमुख राज्य महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान एवं हरियाणा है। वर्षा निर्भर फसल होने के कारण राजस्थान में इसकी उत्पादकता कम है। इसके इसमें अत्यधिक उतार चढ़ाव है। कुछ वर्षों से सूखा प्रतिरोधक किस्मों के आगमन से तथा गुजरात एवं हरियाणा में सिंचाई सुविधा के विस्तार से इस फसल की पैदावार में वृद्धि हुई है, ठीक है। तो ये याद रखना, जहाँ पे थोड़ी सिंचाई की अच्छी सुविधा है, फैसिलिटी है, वहाँ पे बाजरा की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट है मक्का, ठीक है। अब मक्का के बारे में देखते हैं। ये एक खाद्यान्न एवं चारा फसल है जो निम्न कोटि निम्न कोटि मिट्टी व अर्ध शुष्क जलवायु परिस्थितियों में उगाई जाती है। यह फसल बोए गए क्षेत्र के केवल तीन पॉइंट छह परसेंट भाग पर बोई जाती है, ठीक है। यानी मक्का का एरिया है वो तीन पॉइंट छह परसेंट पे बोया जाता है। नेक्स्ट है, मक्का की कृषि किसी विशेष रूप से केंद्रित नहीं है। ये पूर्वी तथा उत्तरी पूर्वी भारत को छोड़कर देश के लगभग सभी हिस्सों में बोई जाती है। मक्का के प्रमुख उत्पादक राज्य कर्नाटका, मध्य प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान के उत्तर प्रदेश, राजस्थान व उत्तर प्रदेश है। अन्य मोटे अनाजों की अपेक्षा इसकी पैदावार अधिक होती है। इसकी पैदावार दक्षिणी राज्यों में अधिक और मध्य भागों में मध्य मध्य भागों की ओर कम होती है, ठीक है। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। जो मक्का है उसका प्रोडक्शन दक्षिणी भारत में अच्छा होता है as compare to northern India. वहीं पे बाजरा है, ठीक है, और ज्वार है। बाजरा और ज्वार का उत्तरी भारत में अच्छा प्रोडक्शन होता है एज कंपेयर टू विंध्यन के साउथ में, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है।
नेक्स्ट है दालें, ठीक है। अब दालों में है कि प्रचुर मात्रा में प्रोटीन के स्रोत होने के कारण दालें शाकाहारी भोजन के प्रमुख संघटक है। ये फलीदार फ़सलें हैं जो नाइट्रोजन यौगिक के कारण मिट्टी की प्राकृतिक उर्वरता बढ़ाती है। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। दालों का प्रमुख उत्पादक देश है, यानी भारत है जो दालों का प्रमुख उत्पादक देश है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है कि खेती अधिकतर दक्कन के पठार, मध्य पठारी भागों तथा उत्तरी पश्चिमी शुष्क भागों में की जाती है। देश के कुल बोए गए क्षेत्र का 11 परसेंट भाग में दालों के अधीन है, ठीक है। यानी 25 परसेंट भाग पर तो हमने चावल पढ़ा था, उसके बाद में 16.5 परसेंट पर मोटे अनाज के बारे में पढ़ा था, उसी प्रकार से 14 परसेंट पोर्शन है वो गेहूँ के अधीन पढ़ा था और 11 परसेंट पोर्शन है वो दालों के अधीन है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट याद रखनी है। शुष्क क्षेत्रों में वर्षा आधारित फ़सल होने के कारण दालों की उत्पादकता कम होती है, इसमें वार्षिक उतार चढ़ाव पाया जाता है। चावल सॉरी चना तथा अरहर भारत की प्रमुख दालें हैं, ठीक है। तो इसमें पहले हम चना के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली दो तीन चीज़ें, एक तो भारत प्रमुख उत्पादक राज्य है और नाइट्रोजन यौगिक के कारण ये मिट्टी की प्राकृतिक उर्वरकता बढ़ाती है, ग्यारह परसेंट क्षेत्र पर होती है और उत्तरी पश्चिमी भाग में ये मुख्य रूप से की जाती है, दक्कन के पठार और मध्य पठारी क्षेत्र में, ठीक है। उसी प्रकार से नेक्स्ट है चना, ठीक है। अब चना उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की फ़सल है, यह मुख्यतः वर्षा पर आधारित फ़सल है जो देश के मध्य पश्चिमी तथा उत्तरी पश्चिमी भाग में रबी की ऋतु में बोई जाने वाली फ़सल है, ठीक है। इस फ़सल को इस फ़सल को सफलतापूर्वक उगाने के लिए वर्षा की केवल एक या दो हल्की बौछारें या कम से कम एक बार सिंचाई की आवश्यकता होती है, ठीक है। आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये फ़सल जल की कितनी उपलब्धता मतलब ज़रूरत होगी इस फ़सल को। हरियाणा, पंजाब और उत्तरी राजस्थान में हरित क्रांति के शुरुआत से चने के फ़सल क्षेत्र में कमी आई है तथा इसके स्थान पर गेहूँ की फ़सल बोई जाती है। जो गेहूँ की हाई यील्डिंग वैरायटी थी उसकी वजह से क्या हुआ कि अब चना है, चना बोते हो तो आपको एक तो प्रोडक्शन कम मिलेगा, उसके बाद में आउटपुट कम मिलेगा, ठीक है। मार्केट में बेचने जाओगे तो ज़्यादा आपको पैसा नहीं मिलेंगे। उसी प्रकार से जो गेहूँ है, ठीक है, तो पंजाब और हरियाणा वाले राज्यों में क्या हुआ, एक तो सिंचाई के साधन उपलब्ध हो गए, हाई यील्डिंग वैरायटी हो गई, तो यहाँ पे प्रति इकाई उत्पादन गेहूँ की बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस वजह से गेहूँ का चने के स्थान पर गेहूँ ज़्यादा बोए जाते हैं। अब देश के कुल बोए गए क्षेत्र में केवल दो पॉइंट आठ परसेंट भाग पर ही चने की खेती होती है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे याद रखना, चना दो पॉइंट आठ परसेंट पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है चने की खेती की जाती है। इस फ़सल के प्रमुख उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और राजस्थान है। इसकी उत्पादकता कम है तथा सिंचित क्षेत्रों में इसकी उत्पादकता एक वर्ष से दूसरे वर्ष के बीच में उतार चढ़ाव पाया जाता है, ठीक है। तो ये है आपकी चना के बारे में। उसके बाद में नेक्स्ट है अरहर यानी तुर की दाल।
ठीक है, ये देश की दूसरी प्रमुख दाल है जो लाल चना तथा पिजन पी के नाम से जानी जाती है। ठीक है, तो रेडिश कलर की होती है ना, ठीक है, इस टाइप की, ठीक है, उसको बोलते हैं अरहर या तुर की दाल, जिसे पिजन पी के नाम से भी जानते हैं। तो एग्जाम में कभी क्वेश्चन पूछ लेंगे कि जो आगे हम कंटिन्यू पढ़ेंगे, एक बार पढ़ लेते हैं। यह देश के मध्य तथा दक्षिणी भागों में शुष्क भागों में वर्षा आधारित परिस्थितियों तथा सीमांत भू क्षेत्रों में बोई जाती है। भारत के कुल बोए गए क्षेत्र की लगभग दो प्रतिशत भाग पर इसकी खेती की जाती है। देश के अरहर के कुल उत्पादक का लगभग एक तिहाई भाग अकेले महाराष्ट्र से आता है। ठीक है, अन्य प्रमुख उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात और मध्य प्रदेश है। इस फसल की प्रति हेक्टेयर उत्पादकता कम और अनियमित है। ठीक है, तो ये तो अरहर के बारे में। अब आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे। पहले तो आपको स्टेटमेंट देंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल के बारे में ये बातें बोली गई है। तो पहले आपको स्टेटमेंट देंगे ये कि ये भारत के कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग दो प्रतिशत भाग पर इसकी खेती की जाती है। दूसरा स्टेटमेंट देंगे कि देश के अरहर के कुल उत्पादन का लगभग एक तिहाई भाग महाराष्ट्र से आता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो अरहर वाला शब्द है ना, इसको हटा देंगे। ठीक है, तो दूसरा स्टेटमेंट दे देंगे, पहला तो ये दे देंगे कि ये दो परसेंट क्षेत्र पर बोई जाती है। दूसरा ये दे देंगे कि भारत के कुल उत्पादन का जो एक तिहाई पोर्शन है वो महाराष्ट्र आता है, महाराष्ट्र से आता है। ठीक है, तो इसमें आपको चार स्टेटमेंट दे देंगे कि ये किस फसल के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, तो ये आपको दे देंगे कि पहला चना बोल देंगे, दूसरा आपको पिजन पी बोल देंगे, तीसरा आपको कोई तिलहन की फसल बोल देंगे, ठीक है, और चौथा इनमें से कोई नहीं बोल देंगे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अरहर की जगह, तुर की जगह पिजन पी का नाम भी आ सकता है आपके सामने, या लाल चना भी बोल सकते हैं इसको। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। चार नाम है, एक तो अरहर हो गया, दूसरा तुर हो गया, लाल चना भी बोलते हैं और पिजन पी भी बोलते हैं। दो परसेंट एरिया है, वन थर्ड महाराष्ट्र से आता है और उत्पादकता कम और अनियंत्रित अनियमित है। ठीक है, तो ये आपके अरहर या तुर के बारे में है। ठीक है, तो चलिए आज के इस सेशन में इतना ही है। नेक्स्ट सेशन में हम जो तिलहन की फसलें हैं उनके बारे में देखेंगे, यानी मूल मूंगफली के बारे में, सरसों के बारे में, ठीक है, तो रेशेदार फसलें कपास और जूट के बारे में, फिर गन्ना है, ठीक है, तो इनके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, जैसे चाय है, कॉफ़ी है, ठीक है, तो इनके बारे में नेक्स्ट सेशन में डिटेल से डिस्कस करेंगे। चलिए।